हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2022 की Love Tarot Reading. और अभी मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल session चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं, आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा। और हो सकता है देखिए जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है, लेकिन अगर आप व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो आपको जवाब ज़रूर मिलेगा और आप अपना पर्सनल session भी बुक करा सकते हैं। और देखिए कॉन्टैक्ट नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मेंशन है, उसी पे ही आप व्हाट्सएप कॉल और मैसेज मुझे कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2022 की Love Tarot Reading.
तो चलिए Taurus, आप लोगों के लिए देखें कि मई 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Taurus, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है टेन ऑफ सोर्ड्स। और ये कार्ड कहता है कि पीछे कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में या मई मंथ में कोई चीज़ एंड हो रही है या फिर आप एंड करना चाह रहे हैं। और देखिए ये एंडिंग बिगनिंग इतनी कंफर्टेबल रहती हुई नहीं दिख रही है। किसी लेवल पे किसी तरीके का एक डिस्कम्फर्ट आप महसूस कर रहे हैं, कुछ चैलेंजेस हैं, कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ मसले हैं और ये मसले जितने हैं उससे भी ज़्यादा इनको आप महसूस कर रहे हैं। एंड डीपर लेवल के लिए इनोसेंस ऑफ द चाइल्ड का कार्ड कहता है मन ही मन आपको ऐसा लग रहा है कि भाई आपकी सादगी, आपकी सिंप्लिसिटी की ही वजह से ये इश्यूज़, ये मसले हो रहे हैं। अगर आप थोड़ा सा भी स्मार्टली चीज़ों को डील करते, क्लेवरली चीज़ों को डील करते तो आज ये इश्यूज़ नहीं होते, आज ये मसले नहीं होते। और कुछ लोगों को ऐसा लग सकता है कि भाई आपकी इमेच्योरिटी की वजह से ही ये प्रॉब्लम्स हो रही हैं। एंड देखिए यहाँ पे इंटीमेट मीटिंग का कार्ड कहता है मन ही मन एक फिज़िकल कनेक्ट, एक यू नो फिज़िकल इंटीमेसी आप अपने Partner के साथ चाह रहे हैं। बहुत ज़्यादा एक फिज़िकल अट्रैक्शन आप उनके लिए महसूस कर रहे हैं, एक इंटीमेट मीटिंग अगेन आप उनके साथ चाहते हुए दिख रहे हैं।
लेकिन इसी से ही रिलेटेड कुछ इश्यूज़, कुछ मसले भी रह रहे हैं। ये इश्यूज़, ये मसले सबके लिए डिफ़र कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे टेन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है आपकी फैमिली या फिर आपके Partner की फैमिली की इंटरफेरेंस या फिर इन्वॉल्वमेंट की वजह से ये इश्यूज़, ये मसले रह रहे हैं। देखिए, ये इंटरफेरेंस, ये इन्वॉल्वमेंट पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, फैमिली की भी हो सकती है या फिर लव्ड वन या किसी क्लोज वन की भी वजह से हो सकती है। और ओवरऑल के लिए अगर हम देखें तो टेन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है आप अपने Partner का साथ हमेशा के लिए अपनी लाइफ में चाह रहे हैं, उनके साथ फैमिली स्टार्ट करना चाह रहे हैं, टुगेदरनेस चाह रहे हैं, कंपेनियनशिप चाह रहे हैं और वो नहीं हो रही है, या फिर से मैं कहूँगी कुछ इश्यूज़, कुछ मसले हैं और इसीलिए एक हैप्पीनेस होने के बावजूद भी पूरी तरीके से एक खुशी आप नहीं महसूस कर रहे हैं, एक इनकम्प्लीट फीलिंग रह रही है, एक मिसिंग फीलिंग भी रहती हुई दिख रही है। और देखिए यहाँ पे द यंग ब्राइड का कार्ड कहता है कि मई एंड में मन ही मन आपको ऐसी फीलिंग आ सकती है कि भाई आपने हमेशा ही इस Relationship को, अपने Partner को बहुत ज़्यादा अहमियत दी और कहीं आपने खुद के बारे में इतना नहीं सोचा, कहीं आपने खुद को हमेशा ही बैक सीट पे रखा और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी Partner की तरफ से या फिर इस Relationship में आपको वो रिस्पेक्ट नहीं मिली जो आप डिज़र्व करते थे, वो ओहदा, वो पोजीशन, वो लेवल भी नहीं मिला जो आप डिज़र्व करते थे या फिर जो आप चाहते थे। और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ द फूल रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, जहाँ पे आप पास्ट की हर चीज़ को पीछे छोड़ना चाह रहे हैं, फ्यूचर के बारे में बिल्कुल भी नहीं प्लान करना चाह रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं सोचना चाह रहे हैं, कहीं आप प्रेजेंट मोमेंट पे फोकस करना चाह रहे हैं, जैसे चीज़ें आ रही हैं वैसे ही उनको लेते जाना चाह रहे हैं। क्योंकि देखिए यहाँ पे फूल का कार्ड रिवर्स है तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा ही ऐसी एनर्जीज़ में जाना चाह रहे हैं या फिर जा रहे हैं, या फिर आप ऐसा चाह रहे हैं लेकिन ऐसा आप नहीं कर पा रहे हैं। देखिए ये जनरल रीडिंग होती है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। और अब देखते हैं Taurus की आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है स्ट्रेंथ रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि पीछे हो सकता है आपके Partner इन जनरल या फिर किसी चीज़ को लेकर बहुत एक फ्रस्ट्रेशन, बहुत एक इरिटेशन महसूस कर रहे थे, लेकिन इन्हीं एनर्जीज़ को अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे थे, कहीं एक सब्र रख रहे थे, एक पेशेंस रख रहे थे, बहुत ही लविंगली, बहुत ही कंपैशनेटली हर चीज़ को डील कर रहे थे। इसके बावजूद कि मन ही मन बहुत एक फ्रस्ट्रेशन वो महसूस कर रहे थे।
लेकिन देखिए मई स्टार्टिंग में या मई मंथ में कहीं उनकी पेशेंस ख़त्म होती हुई दिख रही है, उनका सब्र ख़त्म होता हुआ दिख रहा है और बहुत एक गुस्सा, बहुत एक फ्रस्ट्रेशन इन जनरल ही उनकी एनर्जीज़ में रहता हुआ दिख रहा है। डीपर लेवल के लिए इंटीमेसी का कार्ड कहता है कि कहीं वो भी एक you know intimacy आपके साथ चाह रहे हैं, क्लोजनेस आपके साथ चाह रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं, जल्दबाजी किसी भी चीज़ के लिए नहीं करना चाह रहे हैं, बहुत ही स्लोली, बहुत ही ग्रेजुअली आगे बढ़ना चाह रहे हैं। जैसे टॉर्टोइज होता है ना, स्टेडली आगे बढ़ता है, वैसे ही अगेन वो भी चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। एंड मिड मई के लिए यहाँ पे पेज ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि एक प्यार मोहब्बत आपके लिए महसूस कर रहे हैं, किसी चीज़ के लिए आपको इनवाइट करना चाह रहे हैं या फिर you know अपनी तरफ से कोई कॉन्वर्सेशन इनिशिएट करना चाह रहे हैं, मैसेज करना चाह रहे हैं, फ़ोन कॉल आपको करना चाह रहे हैं। और देखिए हो सकता है कि इसी से रिलेटेड कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ मसले हैं, या फिर सरफेस लेवल पे वो ऐसा कर रहे हैं, आपसे बात कर रहे हैं, थोड़ा थोड़ा आपको अपनी फीलिंग्स भी एक्सप्रेस कर रहे हैं, लेकिन डीपर लेवल के लिए अंडर प्रेशर का कार्ड कहता है बहुत एक स्ट्रेस, बहुत एक टेंशन भी किसी चीज़ को लेकर महसूस कर रहे हैं। और देखिए हमने यहाँ पर देखा भी स्ट्रेंथ रिवर्स के कार्ड में कि बहुत एक गुस्सा, फ्रस्ट्रेशन रह रहा है, तो ये भी एक रीज़न प्रेशर और टेंशन का हो सकता है, या फिर वो उतना बोल्डली, उतना स्ट्रांगली चीज़ों को नहीं डील कर पा रहे हैं जितना कि वो चाह रहे हैं, या फिर जितना कि you know ज़रूरत है, और इसीलिए एक प्रेशर, एक टेंशन महसूस कर रहे हैं, या फिर वो ही कोई चीज़ ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे हैं। तो देखिए सबके लिए यहाँ पे डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन नटशेल में सरफेस लेवल के लिए उनकी तरफ से एक प्यार भरे मैसेजेस रह सकते हैं या फिर कुछ इनिशिएटिव्स रह सकते हैं, लेकिन मन ही मन एक प्रेशर, एक टेंशन भी उनके लिए रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए यहाँ पे टचिंग वन अनदर का कार्ड फिर से कहता है कि एक फ़िज़िकल कनेक्ट, एक फ़िज़िकल इंटीमेसी चाह रहे हैं, आपको महसूस करना चाह रहे हैं, लेकिन कहीं टेन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि फैमिली या फिर किसी क्लोज वन, किसी लव्ड वन की तरफ से कुछ इश्यूज, कुछ मसले हैं, या फिर उनकी इन्वॉल्वमेंट या उनका इंटरफेरेंस है। तो देखिए आप दोनों के लिए ही फैमिली के कार्ड्स हैं और दोनों ही कार्ड्स रिवर्स हैं, तो पॉजिटिव या नेगेटिव कहीं मई मंथ में दोनों की ही फैमिली की तरफ से एक इंटरफेरेंस, एक इन्वॉल्वमेंट रहती हुई दिख रही है, या फिर आप दोनों ही फैमिली स्टार्ट करना चाह रहे हैं, हमेशा के लिए एक दूसरे का साथ चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हैं। और अब देखते हैं Taurus की मई मंथ में क्या हो रहा है।
देखिए मई मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं the devil reverse and mystical union. तो देखिए डेविल बहुत ही क्लियरली स्ट्रेस की बात करता है, टेंशन की बात करता है, जो कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में इस Relationship में रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं इस टेंशन के, इस स्ट्रेस के, लेकिन डेविल कहीं बहुत ही ऑब्सेसिव एनर्जीज की बात करता है, जहाँ पे हमें ऐसे लगता है कि भाई ये चीज़ तो हमें चाहिए ही चाहिए और इस चीज़ के लिए हम बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते हैं। और कहीं डेविल देखिए फिज़िकल इंटीमेसी, फिज़िकल कनेक्ट या फिर फिज़िकल अट्रैक्शन की भी बात करता है, कहीं लस्ट वाली एनर्जीज़ की भी बात करता है। तो देखिए कुछ लोगों के लिए ऐसी भी एनर्जीज रह सकती हैं या फिर ये भी एक रीज़न रह सकता है प्रेशर का, स्ट्रेस का। और कहीं देखिए आपको ऐसे लग सकता है कि आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को इस Relationship की आदत पड़ गई है, एडिक्शन हो गई है। आप चाह के भी Partner के अलावा दूसरे किसी इंसान के बारे में, दूसरे किसी चीज़ के बारे में सोच ही नहीं पाते हैं। हर दम यू नो यही चीज़ आपके माइंड में चलती रहती है। और देखिए डीपर लेवल के लिए मिस्टिकल यूनियन का कार्ड कहता है मन ही मन आप लोगों को ऐसे लग रहा है कि भाई ये Relationship पॉसिबल ही नहीं है, आप लोग शायद यू नो हमेशा के लिए एक दूसरे के साथ नहीं रह पाएंगे। या फिर देखिए अगर हम क्रूड लैंग्वेज में बात करें तो मैरिज पॉसिबल नहीं है, एंगेजमेंट पॉसिबल नहीं है, एक दूसरे का साथ पॉसिबल नहीं है। और देखिए ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है परेशानी का, स्ट्रेस का, कि आप दोनों एक दूसरे का साथ चाह रहे हैं, यानी कि मैरिज, एंगेजमेंट या फिर किसी भी तरीके का एक कंपेनियनशिप, टुगेदरनेस चाह रहे हैं, यूनियन चाह रहे हैं, और वो आपको लग रहा है कि मुमकिन नहीं है, पॉसिबल नहीं है। और इसीलिए फिर से मैं कहूँगी एक प्रेशर आप लोग महसूस कर रहे हैं। और देखिए कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि आप दोनों में से कोई एक काफ़ी डोमिनेटिंग हो रहे हैं, काफ़ी कंट्रोलिंग हो रहे हैं। और देखिए जो भी हो, कहीं मिड मई के लिए seven of cups and love yourself के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत एक डिस्ट्रैक्टेड सी एनर्जीज़ हैं, जहाँ पे आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक किसी भी चीज़ पे फोकस ही नहीं कर पा रहे हैं, किसी भी चीज़ पे कंसंट्रेट ही नहीं कर पा रहे हैं। बहुत सारे ऑप्शंस हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत कुछ माइंड में चल रहा है, कहीं एक चीज़ पे फिक्स ही नहीं अपने आप को कर पा रहे हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए लव योरसेल्फ का कार्ड कहता है कि खुद को प्रायोरिटाइज भी करना चाह रहे हैं। और देखिए ये आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन आपके लिए यहाँ पे द यंग ब्राइड के कार्ड में हमने देखा था कि आपको ऐसा लग रहा है Taurus कि आपने शायद खुद को प्रायोरिटाइज नहीं करा। और यहाँ पे देखिए लव योरसेल्फ का कार्ड कहता है कि शायद फिर से मैं कहूँगी आप Taurus खुद को प्रायोरिटाइज करना चाह रहे हैं, खुद को अहमियत देना चाह रहे हैं।
खुद को लव you know करना चाह रहे हैं, जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट भी होता है। जब तक Taurus हम खुद को नहीं लव करते हैं, हम खुद को नहीं रिस्पेक्ट कर पाते हैं, तब तक हमें सामने से भी वो लव, वो रिस्पेक्ट नहीं मिलता है जो हम चाहते हैं। तो अगर ऐसा आप सोच रहे हैं, बहुत सही सोच रहे हैं। एंड देखिए एंड मे के लिए यहाँ पे judgement reverse and the fear of love के कार्ड्स कहते हैं कि किसी चीज़ को अगेन आप लोग एंड करके एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड इश्यूज और मसले चल रहे हैं। फिर से मैं कहूँगी ये जनरल रीडिंग है तो ये एंडिंग बिगनिंग सबके लिए डिफ़र कर सकती है। कुछ के लिए हो सकता है कि जो चीज़ें सर्व नहीं कर रही हैं, जिन चीज़ों की वजह से प्रॉब्लम हो रही है, उसको एंड करके अपने Partner के साथ फ्रेश स्टार्ट आप लोग करना चाह रहे हैं, फ्रेश एक बिगनिंग इस Relationship में लाना चाह रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड इश्यूज़ हो रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि इस Relationship को ही एंड करके अकेले ही एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं और हो सकता है कि इसी से ही रिलेटेड कुछ डिसीजन, कुछ चॉइसेस आपको लेनी है जो कि आप लोग नहीं ले पा रहे हैं। और फिर से देखिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे फियर ऑफ लव का कार्ड कहता है कि अगेन कुछ फियर्स हैं, कुछ इनसिक्योरिटीज़ हैं जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, जिनको बहुत ज़्यादा महसूस कर रहे हैं। और इसीलिए फिर से देखिए जो भी एंडिंग और बिगनिंग आप करना चाह रहे हैं वो कहीं आप नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ पे देखिए कार्ड्स की तरफ से आप लोगों के लिए यही गाइडेंस होगी कि जो भी फियर्स हैं, इनसिक्योरिटीज़ हैं, इनको आप ओवरकम करें और जो भी डिसीजंस और चॉइसेस लेने की ज़रूरत है वो आप ज़रूर लें। जिन चीज़ों को एंड करने की ज़रूरत है उनको एंड करें, जिन चीज़ों को शुरू करने की ज़रूरत है उनको आप शुरू ज़रूर करें। और देखिए ऐसा अगर आप कर पाएंगे Taurus तो मई मंथ की एनर्जीज़ को भी आप बेटर कर पाएंगे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए मई 2022 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।